देखिए मिरर फार्मूले में कॉन्वेक्स की बात करें तो ये Convex mirror है, ठीक है। तो इसमें उत्तल दर्पण, कल को ज़्यादा Hindi बोलनी पड़ रही थी हमको, ठीक है। कल एक था, उतनी इंग्लिश में दिक्कत, उसको और ही करें क्या हम। ये एक ऑब्जेक्ट रखा हुआ है, हमने कहा था इमेज बनाने के लिए क्या करना पड़ेगा कि कम से कम दो ऐसी रेज जिनके रिफ्लेक्शन का रूल हमको मालूम है। तो हमने कहा एक लाइट रे पैरेलल डाल दें ओई, वो रिफ् अच्छा ये चूँकि रिफ्लेक्शन का रूल दिखाना पड़ेगा ना, तो जब लाइट डालेंगे तो आपको यहाँ पर नॉर्मल डालना पड़ेगा। नॉर्मल कहाँ से पास होगा? उसके सेंटर ऑफ कर्वेचर से। तो ये इसका नॉर्मल है, कहाँ से पास हो रहा है? सेंटर ऑफ कर्वेचर से पास हो रहा है। तो ये लाइट, ये एंगल क्या होगा? Angle of, sorry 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 sorry, ये क्या कर रहे हैं आप, हम वो वो वाला रूल प्रूफ किए दे रहे हैं आपको, गलत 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 गलत, वो हम F is equal to R by two proof किए दे रहे हैं, है ना। सॉरी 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 सॉरी, वो एक्चुअली याद वो वाला है ना, एफ बराबर आर बाई टू, हमको इमेज बनानी है केवल ना, हमको आई और आर नहीं चाहिए। तो क्या करेंगे, लाइट रिफ्लेक्ट होके चली जाएगी, कहाँ से होकर के निकल रही है? फोकस से। तो ये फोकस से होकर के निकलेगी कि निकलती हुई अपीयर होगी? अपीयर होगी। और एक लाइट रे कहाँ जाएगी? सेंटर की तरफ। अगर ये ना होता मिरर तो सेंटर में पहुंच गई होती, लेकिन रास्ते में मिरर मिला और उसको उसी रास्ते वापस कर दिया, ठीक है। इस पॉइंट पर दोनों इंटरसेक्ट करती हुई अपीयर हो रही हैं, तो आपका जो इमेज होगा वो इसी पॉइंट पे मिलेगा, आई आई डैश। डायग्राम तो क्लियर हो गया होगा, ठीक है। और यहाँ से मैंने एक नॉर्मल खींचा, ये पॉइंट एम मान दिया, और बाद में एम को क्या मानेंगे कि M is very close to P. Diagram clear हो गया। तो पहले तो डायग्राम के बारे में लिखेंगे क्या, आप लिखेंगे there is a convex mirror, ठीक है, O O dash is an object, its image is formed at I dash, काम खत्म। ज़्यादा आपको कहानी करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। अब आपको फार्मूला क्या निकालना है, ऑब्जेक्ट की दूरी you, image की distance v, focal length में रिलेशन, जो को पीछे कॉनकेव में आपने किया था, ठीक है। डायग्राम समझ में आ गया। अच्छा, क्या आप देखेंगे प्रूफ बिल्कुल वही होगा जैसे कॉनकेव का किया था। Triangle C O O dash दिख रहा है, ये बड़ा सा ट्रायंगल दिख रहा है ना, और triangle C I I dash दिख रहा है, दोनों में ये वाला कॉमन है एंगल, और दोनों का ये एंगल 90 डिग्री है, तो दोनों ट्रायंगल कैसे हो गए? सिमिलर। तो आप लिखेंगे triangle C O O dash and triangle C I I dash क्या है? आर सिमिलर, ये समरूप है।
सिमिलर। तो सिमिलर की थ्योरम वही होती है कि उनकी करस्पॉन्डिंग साइड का रेशियो संगत भुजाओं का अनुपात बराबर होता है, यानी कि O dash upon I I dash, O O dash upon I I dash is equal to C O upon C I. Equation number 1 पहुंच गए आप। दूसरा ट्रायंगल देखिए, फोकस से देखिए जरा, एफ ए बी दिख रहा है, एफ ए एम सॉरी दिख रहा है ना, और एफ आई आई डैश दोनों कैसे हैं भाई? ये एंगल कॉमन है और ये एंगल दोनों का 90 डिग्री है, तो आप लिखेंगे triangle F A M is similar, चलेगा, ये सिमिलर का साइन होता है, similar to F I I dash. तो करस्पॉन्डिंग साइड क्या होंगी? A M upon I I dash, A M upon I I dash is equal to F M upon F I. देखिए ए एम जो है वो ओ डैश के इक्वल है, क्यों कर रहे हैं? क्योंकि हमको ऑब्जेक्ट की हाइट वाइट से कोई मतलब फिलहाल नहीं है, हमको डिस्टेंस से मतलब है, तो ये हाइट को हटाना पड़ेगा ना। तो ए एम को क्या ले सकते हैं आप? ओ डैश, समझ में बात आ रही है? तो ए एम को लिख दिया ओ डैश, तो ये क्या बन गया? O O dash upon I I dash is equal to F M upon F I. क्यों ऐसा किया? तो आप लिख देंगे कि S A M is equal to O O dash. इसको असम न पढ़ लेना, बोले असम क्यों लिखा हुआ है इसमें, असम हो सकता है ये मिरर असम में पाए जाते हों, ए एस ए एम पूरा जल्दी पढ़ा असम, नहीं एक से एक पढ़ने वाले हैं सब पढ़ लेते हैं, एज अलग करना ए एम अलग करना। इक्वेशन 1 और 2 दिख रहा है, इन दोनों इक्वेशंस में लेफ्ट हैंड साइड इक्वल है तो राइट हैंड साइड भी इक्वल होगा। तो आप लिखेंगे by equation 1 and 2 C O upon C I is equal to F M upon F I. ये क्वेश्चन नंबर 3 है। अब आपको केवल इसकी वैल्यू उठा के रखनी है, you will get the proof. Note करिए, देखो डिस्टेंस कहाँ से मेजर करनी है, पी से, इधर की दूरियां उधर की दूरियां। नियम क्या है, जिधर लाइट आ रही है भाई मिरर की तरफ आएगी ना, मिरर से दूर जाएगी, तो अगर लाइट के साथ आप चलोगे तो लाइट उसके अपोजिट चलोगे तो निगेटिव, ठीक है। ज़रा सी ओ की बात करते हैं, डिस्टेंस निकाले जा रहे हैं। जब सी ओ की बात करेंगे, ये दिख रहा है ना सी ओ, सी ओ क्या लेते हैं, सी पी प्लस पी ओ, तो C P plus P O, C P क्या है, रेडियस ऑफ कर्वेचर है ना आर, प्लस या माइनस? प्लस या माइनस? क्यों सीपी हम लिख रहे हैं तो प्लस या माइनस? हाँ माइनस है इधर। <laughs> क्यों माइनस? भाई साहब दूरी कहाँ से मेजर की जाती है? पी से मेजर की जाती है। हम भले ही सीपी बोल रहे हैं लेकिन मेजर किधर कर रहे हैं? पीसी लिख रहे हैं, ठीक है। तो हाँ, तो आप कहेंगे कंफ्यूज क्यों कर रहे हो, मास्टर हो कि कंफ्यूज करते हो? वो माइनस होगा प्लस होगा? प्लस का आर। पीओ क्या है? वस्तु की दूरी, ऑब्जेक्ट की दूरी क्या होती है? यू। माइनस या प्लस? माइनस यू, ठीक है। अच्छा मान लिया कहीं पर आप प्लस लिख दिए, अब आपको माइनस लिखना है तो इसमें घिनापन है, ये, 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 ये ना करिएगा, आप प्लस लिखा रहने दो और ब्रैकेट में कर दीजिए माइनस। हमने देखा ना उसी में घिचपिच घिचपिच कर देंगे, अभी लिख देंगे पहचान प्लस या माइनस। अब, अब कंफ्यूजन वाली स्थिति में हम नंबर मिल भी सकते हैं ना। आर को क्या ले सकते हैं आप? टू एफ माइनस यू, निकल आया सी ओ। अब ज़रा सी आई के बारे में बात करते हैं, देखो ध्यान से। सी आई को ज़रा देखिए, दूरी है ना, दूरी कहाँ से नापनी है? पी से। तो सी आई को सी पी में से या पी सी में से पी आई माइनस कर दें तो है क्या? हाँ हाँ नहीं लिखने तो वो हम C F plus F I plus I M plus M P भी कर सकते हैं, ठीक है। <laughs> दूरी कितने टुकड़े बांट दो, टुकड़े वही लेंगे ना जो टुकड़े हमको ज़रूरत हो। आज पे जी अपना अलग चना पकाते हैं। सी आई को क्या लिख सकते हैं ना, अच्छी बात है, पी सी में से पी आई माइनस कर देंगे। पी सी बोले तो आर, आर प्लस है माइनस, प्लस आर माइनस पहले से लगा है, मैं माइनस लगा नहीं रहा हूँ, पहले से लगा हुआ है। पी आई क्या है? ऑब्जेक्ट की दूरी, इमेज की दूरी, प्लस है माइनस, तो यह माइनस लगा रहेगा ना वी, यानी इसको क्या लिखेंगे? टू एफ माइनस वी, क्योंकि आर बराबर टू एफ आपने पढ़ा है। अच्छा अब आइए एफ एम, एफ एम कैसे निकालेंगे? एफ एम ये दूरी है ना, तो हमने कहा क्या कहा था कि M is very close to P, तो एफ एम को क्या लिखेंगे आप? F P, focal length F, plus या माइनस। आपको याद है वो इसके पहले वाले क्लास में हमने कहा था कि आप focal length प्लस या माइनस पहचानिए, नहीं पहचान पाए थे वहाँ पर। फोकस इधर इधर मेजर कर रहे हैं ना, तो प्लस या माइनस? प्लस होगा। अब ज़रा एफ आई पे आ जाओ, एफ आई को क्या लिखेंगे? इधर देखिए एफ आई है ना, पी एफ में से पी आई माइनस करोगे तो P F minus P I, P F बोले तो focal length F plus minus P I बोले तो वी, वैल्यू सब निकल आई। तो ये सब वैल्यू उठा के कहाँ रख देंगे? इक्वेशन नंबर थ्री में। Putting all these values, putting all these values in equation 3। इस साइन का काम खत्म हो गया ना, यहाँ पर डायग्राम का काम तो खत्म हो गया, डायग्राम सब दिख गया आपको। तो इसको हम उठा के रब किए दे रहे हैं, रब किए दे रहे हैं कि रफ किए दे रहे हैं? हाँ, ज़्यादातर लोग रफ करते हैं, कहीं सर बोर्ड रफ कर दें हैं, अरे तो इंग्लिश में ज़्यादा इरेज ना करो। देखो सीओ की वैल्यू क्या है, अब वैल्यू पुट कर रहे हैं, सीओ की वैल्यू क्या है, two F minus U upon C I की वैल्यू क्या है, two F minus V is equal to F M की वैल्यू क्या है, एफ अपान एफ आई की वैल्यू क्या है, एफ माइनस वी। आप क्रॉस मल्टीप्लाई करके पूरा कैलकुलेशन हो जाएगा, बस सॉल्व कर लीजिए इसको, अपने आप आंसर मतलब प्रूफ हो गया आपका। तो ये आ जाएगा टू एफ एफ से कर टू F square minus F U minus two F V plus U V is equal to two F square minus F V. ये टू एफ स्क्वायर इसे कैंसिल हो गया, सबको इधर ले आओ, सबको क्या अकेला बेचारा इसी को इधर ले आओ। देखिए माइनस का एफ यू हो गया, ये माइनस का टू एफ वी है ना, और ये माइनस का एफ वी इधर आके तो क्या बन जाएगा, माइनस का एफ वी और प्लस का u v बराबर ज़ीरो। ये दो दो बिरादरी अलग अलग कर दी, सबको अलग अलग कर दो। क्या करेंगे, इसको सबको यू एफ से डिवाइड कर दोगे। अगले स्टेप में लिखोगे dividing all the terms with U V F. All the term लिखो ना लिखो, अपने आप अलग अलग हो जाएगा। ये क्या आएगा, माइनस का वन अपान वी माइनस का वन अपान you plus का वन अपान एफ बराबर जीरो, एफ बराबर one upon V plus one upon U. तो ये आपका प्रूफ है। दोनों ही बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है, <laughs> मतलब मिरर के फॉर्मूले इतने इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन है तो है, इसलिए नोट करें।